दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel all information bar में। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं करने वाला हूं Mi Power Bank की रिव्यू, Full Review करूंगा क्योंकि इसका unboxing मैंने खुद से ही कर लिया है, जो कि मैंने फ्लिपकार्ट से इसे परचेस किया है। इसका Full Review करूंगा, बताऊंगा कि क्या आपको इसे परचेस करना चाहिए, क्या खास है इस Power Bank में, सारी डिटेल आज के इस वीडियो में होने वाली है। दोस्तों उसके पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और एक प्यारा सा कमेंट हमारे मोटिवेशन के लिए जरूर कर दीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम इस Power Bank को ओपन कर लेते हैं और देखते हैं कि आखिर इस Power Bank में हमें क्या-क्या मिलता है। तो आप सबसे पहले इंटरफेस आप देख सकते हैं, यहाँ पे लिखा गया है कि दस हज़ार ए एम एच का ये Power Bank है, अठारह वोल्ट का Fast Charging इसमें सपोर्ट भी करता है। Price सेगमेंट भी बताऊंगा, सारी डिटेल दूंगा आज के इस वीडियो में इस Power Bank से रिलेटेड, जो कि अभी लेटेस्ट है एम आई का ये Power Bank, लगभग दो महीने पुराना है, बट आपके लिए कितना कैपेबल है, आप इसे यूज़ कर सकते हैं या फिर नहीं, आपके लिए कंफर्टेबल है या नहीं, सब चीज़ बताऊंगा। उसके पहले हम Power Bank को ही देख लेते हैं कि Power Bank में अभी क्या-क्या आपको प्रोवाइड देखने को मिलता है। यहाँ पर आपको मिल जाता है एक Power Bank, Power Bank मिल जाता है जो कि प्लास्टिक में है। साथ ही साथ आपको कंपलसरी होता है कि डेटा केबल आपको यहाँ पे देखने को मिलता है एक छोटा सा। किसी भी ब्रांड का अगर आप यूज़ करते हो कोई भी Power Bank तो आपको एक डेटा केबल जरूर देखने को मिलेगा। अब इसी डब्बे में मुझे मिल भी जाता है एक डेटा केबल जो कि काफ़ी अच्छा है, चीप सा नहीं है बट काफ़ी अच्छा है, चीप सा नहीं है। किसी और ब्रांड में आप देखोगे तो काफ़ी चीप सा डेटा केबल देखने को मिलता है। और बड़ी बात यह है कि यहाँ पे यूएसबी टाइप का डेटा केबल आपको देखने को मिल जाता है, टाइप सी नहीं देखने को मिलता है। अब इसे हम वहाँ कर लेते हैं और डब्बा जो है वो हमारा एकदम खाली है और इसमें कुछ नहीं है, कुछ प्रेम पत्र जो रहते हैं वो है और यहाँ पर कुछ नहीं है। अब हम बात मेन फोकस पे आ जाते हैं हमारे Power Bank पे। ओपन करने के बाद आपको सिंपल तरीके से यहाँ पर एम आई का लोगो देखने को मिलता है, यानी एम आई देखने को मिलता है। और यहाँ पर Power Bank की अगर मैं बात करूँ लुक की, तो Power Bank का लुक जो है ना वो काफ़ी अच्छा है, कंफर्टेबल है, हाथ में लेने से भी कंफर्टेबल फील हो रहा है मुझे। और ज़्यादा बड़ा भी नहीं है, ज़्यादा वजन भी नहीं है और दस हज़ार एम एच की बैटरी भी आपको देखने को मिलती है। साथ ही साथ आपको यहाँ पर दो आउटपुट्स देखने को मिल जाते हैं, दो आउटपुट्स यानी एक साथ आप दो मोबाइल चार्ज कर सकते हो, दो डिवाइसेस चार्ज कर सकते हो। साथ ही साथ अगर आप चार्ज करना चाहते हो यूएसबी से भी Power Bank को तो यूएसबी टाइप से भी चार्ज कर सकते हो। साथ ही साथ आप इसे टाइप सी चार्जर से भी चार्ज कर सकते हो। साथ ही साथ ये जो बटन देखने को मिला है, बहुत लोगों को परेशानी होती है इस बात में कि ऐसा कोई Power Bank हो जिसे कनेक्ट करते ही फ़ोन में यहाँ पर Charging ऑन हो जाए, बट यहाँ पे जो बटन देखने को मिलता है इसे आप जैसे ही प्रेस करोगे तो ये इंडिकेटर जो लाइट्स है वो आपको बताने लगेंगी कि Power Bank कितना चार्ज है। चार्ज इंडिकेटर लाइट्स आपको इस Power Bank में देखने को मिल जाती है, जो कि हर एक इंडिकेटर लाइट पच्चीस परसेंट की पावर चार्ज इंडिकेट करता है। यानी अगर चारों एक साथ जल रही हैं तो आपका Power Bank जो है वो हंड्रेड परसेंट चार्ज है।
अब सबसे अच्छी बात मुझे इस Power Bank में यही लगी कि जैसे ही आप केबल कनेक्ट करके अपने स्मार्टफोन को कनेक्ट करते हो तो तुरंत ही आपका स्मार्टफोन चार्ज होने लगेगा। अब मैं आपको यहाँ पे कुछ और एग्जांपल भी दिखाने देता हूँ। जैसे ही मैंने यहाँ पे एक केबल लिया जो भी मुझे Power Bank में मिला है, मैंने इस केबल को कनेक्ट किया अपने फ़ोन से, अपने डिवाइस से। अब आप यहाँ पे देख सकते हैं मैंने अपने डिवाइस से यहाँ पर इसे कनेक्ट करने वाला हूँ। जैसे ही मैं यहाँ पे कनेक्ट करता हूँ, बिना किसी बटन प्रेस किए हुए मेरा डिवाइस जो है वो चार्ज होने लग रहा है। यानी जैसे ही मैं इसे कनेक्ट करता हूँ वो ऑटोमेटिकली चार्ज होता है। यहाँ पे कोई भी बटन वगैरह या फिर कोई भी ऑन ऑफ करने का सिस्टम आपको इस Power Bank में देखने को नहीं मिलेगा। साथ ही साथ आपको 18 वोल्ट का Fast Charging सपोर्ट भी देखने को मिलता है। सपोज आपका डिवाइस अगर Fast Charging सपोर्ट करता है तो 18 वोल्ट का Fast Charging सपोर्ट भी देखने को मिलता है। अब यहाँ पर जो भी चीज़ें मैं बोल रहा हूँ इस Power Bank के बारे में, वो मैंने खुद एक्सपीरियंस किया है, मैंने इस Power Bank को यूज़ भी किया है। मेरे मोबाइल का जो बैटरी कैपेसिटी है वो चार हज़ार एम एच का है और मैंने इस Power Bank से अपने मोबाइल को एक बार मैंने इस Power Bank को फुल चार्ज करने के बाद अपने मोबाइल को लगभग चार से पाँच बार फुल चार्ज किया है। यानी आप समझ सकते हैं कि इस Power Bank की कैपेसिटी काफ़ी अच्छी है। साथ ही साथ आपको इस Power Bank में देखने को मिलता है करंट शॉक लेयर, यानी आप अगर किसी भी तरीके से इस Power Bank को चार्ज करते हो, कोई भी शॉर्ट सर्किट या कोई भी प्रॉब्लम होती है तो आप अगर इसे यूज़ करते हो या फिर छूते हो Charging के दौरान तो आपको कोई प्रॉब्लम होने वाली नहीं है। Power Bank की लुक की अगर मैं बात करूँ तो Power Bank का जो लुक है वो काफ़ी गजब सा है। लुक की अगर मैं बात करूँ लुक की तो बात ही अलग है और साथ ही साथ आपको यहाँ पर मेड इन इंडिया का भी देखने को मिल जाता है। दोस्तों अगर आप भी एक Power Bank परचेस करना चाहते हैं, काफ़ी अच्छा सा Power Bank परचेस करना चाहते हैं, तो आपके लिए ये एम आई का Power Bank बेस्ट होने वाला है। इसका लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दूंगा। काफ़ी अच्छा Power Bank है ये। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल पे नए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और एक प्यारा सा कमेंट हमारे मोटिवेशन के लिए जरूर कर दीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में।